आपसे 11 साल पहले गीतिका शर्मा suicide केस याद है आपको? एमडीएलआर एयरलाइंस की वो एयर होस्टेस जिसने suicide करते हुए यह लिखा था कि मुझे गोपाल कांडा, जो कि हरियाणा लोकहित पार्टी का मुखिया था, एमएलए है, सिरसा से एमएलए है, उस पर आरोप लगाते हुए गीतिका ने आत्महत्या कर ली।
न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल के लब आजाद हैं तेरे।
क्या आप जानते हैं कि दिल्ली की Rouse Avenue अदालत ने गोपाल कांडा को बरी कर दिया है? वो मामला क्या मैं आपको बताऊंगा, मगर उससे भी बड़ी खबर मैं आपको बतलाना चाहता हूं। क्या आप जानते हैं कि कुछ दिनों पहले जब अपनी छाती चौड़ी करके भारतीय जनता पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कहा था कि हमारे एनडीए में 38 दल शामिल हैं, तो उन 38 दलों में एक गोपाल कांडा की हरियाणा लोकहित पार्टी भी थी, उन्हें भी निमंत्रण दिया गया था, वो पहुंचे नहीं, ये बात अलग है। मगर आज दिल्ली की Rouse Avenue अदालत ने गोपाल कांडा को रिहा कर दिया। आपके सामने दोस्तों, रिहाई के बाद यह व्यक्ति हाथ जोड़ रहा है, शुक्रिया अदा कर रहा है लोगों को। मगर आज सवाल सिर्फ गोपाल कांडा इस मामले में ट्रावेस्टी ऑफ जस्टिस को लेकर नहीं है, सवाल भारतीय जनता पार्टी से भी है। आखिर क्या वजह है कि आपका बेटी बचाओ वाला जो नारा है उसके मायने बदल गए हैं? ऐसा लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी से इस देश की बेटी को बचाने की जरूरत है। हाँ, कंगन को आरसी क्या, एक एक करके आपके सामने मिसाल पेश करते हैं। गोपाल कांडा बरी, अब तक भारतीय जनता पार्टी ने इससे दूरी बनाए रखी थी, अब 38 दलों में शामिल हो गया है। BrijBhushan Singh, इनका मामला बेल को आता है, दिल्ली पुलिस उसका विरोध नहीं करती उनकी बेल को लेकर, बरी, बेल मिल जाती है। कुलदीप सिंह सेंगर, बेल मिल जाती है। Bilkis Bano, उसके 11 गुनाहगार रिहा हो जाते हैं और बात यहां नहीं रुकती, उसके बलात्कारी को भारतीय जनता पार्टी सम्मानित करती है मंच पर, जहां पर बीजेपी का एमपी और एमएलए दोनों मौजूद होता है। मैं आपसे फिर पूछना चाहता हूं प्रधानमंत्री, क्या बेटी बचाओ के नारे के मायने बदल गए हैं? क्या अब यह मतलब हो गया है कि भारतीय जनता पार्टी से बेटी को कैसे बचाओ? और मणिपुर पर तो आप खामोश लगातार बने ही हुए हैं। मणिपुर पर एक सतही बयान देकर आप उस मुद्दे से बच गए। आप धारा दो सौ सड़सठ पर बहस नहीं कराना चाहते, आप संसद में आकर इस पर भाषण नहीं देना चाहते, जवाब नहीं देना चाहते। उल्टा आपने मणिपुर में जो कहा उसमें आपने राजस्थान, छत्तीसगढ़, बंगाल सबकी सरकारों को ले लिया। मणिपुर के मुख्यमंत्री बीरेन सिंह की जवाबदेही तय नहीं की गई है, उन्हें आपने राजधर्म सिखाने की हिम्मत तक नहीं दिखाई है।
दोस्तों, आज इस तरह से Rouse Avenue अदालत का गोपाल कांडा को रिहा करना बहुत शॉकिंग है। भारतीय जनता पार्टी की नरमी गोपाल कांडा को लेकर साफ तौर पर नजर आ रही है। एक जमाना था जब यह व्यक्ति मनोहर लाल खट्टर को समर्थन देना चाहता था, तब उमा भारती सामने आई थी कि हमें साफ छवि वाले लोगों से समर्थन लेना चाहिए, क्योंकि ये किंग मेकर बनना चाहता था, मंत्री पद चाहता था। मगर मनोहर लाल खट्टर या स्थानीय भाजपा छोड़िए हरियाणा की, अब तो केंद्र की भाजपा यानी प्रधानमंत्री Narendra Modi और अमित शाह की भारतीय जनता पार्टी ने गोपाल कांडा को शरण दी है। मैं आज समझना चाहता हूं कि देश के गृह मंत्री अमित शाह ने आखिर गोपाल कांडा को क्या आश्वासन दिया था, बताइए। आखिर क्यों भारतीय जनता पार्टी में इतनी हिम्मत आ गई कि वो गोपाल कांडा से समर्थन लें, उन 38 दलों में उनको आमंत्रित करें? आप भूल गए कि इस suicide लेटर में गीतिका शर्मा ने क्या लिखा था? याद दिलाता हूं, एक नहीं दो जगह, दो पंक्तियां पढ़ना चाहूंगा, दोनों अंग्रेजी में, दोनों का मैं अनुवाद करूंगा दोस्तों। पहला, two people responsible for my death, Aruna Chadha and Gopal Goyal Kanda, both of them have broken my trust and misused me for their own benefits. जब गीतिका ने साफ तौर पर इस suicide लेटर में लिखा है कि मेरी मौत के लिए जिम्मेदार अरुणा चड्ढा और गोपाल गोयल कांडा हैं, फिर ये व्यक्ति बरी कैसे हो जाता है? ये बात समझ के बिल्कुल परे है। ये सवाल किया जाना चाहिए ना। और एक नहीं दो बार इस suicide लेटर में उस बात का जिक्र है। दूसरी बात देखिए, I have forgiven them number of times, but it is my biggest mistake. Gopal Goyal Kanda also hurt me and my family, and we still forgive him, but again he misused our innocence and trust. He is a cheat and a fraud man. Fraud बता रही थी गीतिका इस आदमी को। यह कहा कि हमारी मासूमियत का इस आदमी ने फायदा उठाया। क्यों उठाया? क्यों यह आदमी बच गया? क्या वजह थी? क्या इन तमाम सवालों के जवाब भारतीय जनता पार्टी सरकार को नहीं देना चाहिए कि आखिर गोपाल कांडा के प्रति आपकी नरमी की वजह क्या है? क्या गीतिका को इस तरह से इंसाफ नहीं मिलेगा? आखिर क्या वजह है कि महिला सुरक्षा को लेकर इस सरकार का रिकॉर्ड इस कदर खराब है? गोपाल कांडा रिहा हो गया, यह चीज विश्वास से परे है। और सबसे शॉकिंग बात, क्योंकि बात यहां नहीं रुकती है, याद कीजिए बृजभूषण शरण सिंह का मामला बेल के लिए अदालत के सामने आया था, याद है आपको? दिल्ली पुलिस ने अदालत में क्या कहा था? दिल्ली पुलिस ने अदालत में कहा था कि हम ना इसका विरोध करेंगे ना इसका समर्थन करेंगे।
जबकि दिल्ली पुलिस की बाकायदा चार्जशीट है जिसमें छह महिला पहलवानों की गवाहियाँ हैं कि किस तरह से यह व्यक्ति सांस चेक करने के बहाने उनके स्तन, उनकी छाती, उनकी पेट, उनकी नाभि को छुआ करता था। और जब महिला पहलवान इसका विरोध करती थी, तब यह पलट कर कहता था, ज़्यादा स्मार्ट मत बन, तेरा करियर बर्बाद कर दूँगा। इस तरह से बृजभूषण शरण सिंह ने कहा था हमारी महिला पहलवानों को, उस चार्जशीट पर अगर विश्वास किया जाए। बताइए, बृजभूषण शरण सिंह पर भी हमारे प्रधानमंत्री खामोश रहते हैं। दिल्ली पुलिस जो कि अमित शाह के अंतर्गत आती है, उस मुद्दे पर बेल का विरोध नहीं करती। क्यों? यह सवाल तो सीधे देश के गृह मंत्री से पूछा जाना चाहिए ना। कुलदीप सिंह सेंगर, जिसने एक पूरे परिवार को बर्बाद कर दिया था दोस्त, उसे बेल मिल चुकी है, बताइए। याद कीजिए, कुलदीप सिंह सेंगर पर पॉक्सो की धारा में केस हुआ था। पॉक्सो की धारा में तो बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ भी केस हुआ था, मगर आप सब जानते हैं उसका बाल तक बांका नहीं हुआ। डर और अवसरवादी राजनीति के परिणाम आपके सामने साफ़ तौर पर दिखाई दे रहे हैं। मैं नहीं भूला हूँ, जब कुलदीप सिंह सेंगर का मामला सामने आया था, तब उस वक्त law and order ADG press conference को संबोधित कर रहे थे और उन्होंने तमाम पत्रकारों से कहा था, सम्मानित विधायक जी कुलदीप सिंह सेंगर। इस तरह से भारतीय जनता पार्टी महिलाओं के साथ अत्याचार में शामिल लोगों का सम्मान करती है। आखिर क्यों? और फिर इस चेहरे को देखिए, यह है राम रहीम, बलात्कारी राम रहीम। पिछले ढाई साल में भारतीय जनता पार्टी की कृपा से इस आदमी को सात बार परोल मिल चुका है और इस वक्त भी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इस व्यक्ति को परोल मिला हुआ है। क्या आप जानते हैं कि इस व्यक्ति की तमाम सभाओं में भारतीय जनता पार्टी नेता जाते हैं, दंडवत होते हैं, शीश झुकाते हैं और थोड़ी सी भी शर्म नहीं आती, क्योंकि यह आरोपी नहीं है, इस पर बलात्कार और हत्या का जुर्म साबित हो गया है। मगर परवाह नहीं है इनको, क्योंकि आदमपुर में चुनाव जीतना है। उसी तरह से गोपाल कांडा पर कोई एक्शन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि सिरसा में चुनाव जीतना है। एक एक सीट के लिए ये लोग किस तरह से अपने सिद्धांतों की धज्जियाँ उड़ाते हैं, आपके सामने इसके प्रमाण हैं। मणिपुर में भी जो नरमी बरती जा रही है मुख्यमंत्री बीरेन्द्र सिंह के खिलाफ, क्यों मैं समझना चाहता हूँ। वो बीरेन्द्र सिंह जो खुद कह रहे हैं कि ऐसे दर्जनों मामले हैं, आपने तो सिर्फ़ एक वीडियो देखा, दो औरतों को जिस तरह से नग्न किया गया और घुमाया गया, ऐसे दर्जनों, सौ से ज़्यादा मामले हैं। खुद मुख्यमंत्री ने आज तक को दिए गए इंटरव्यू में कहा। मैं समझना चाहता हूँ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या पूछा बीरेन्द्र सिंह से, क्या जवाबदेही तय की?
अब ये ढकोसला बंद कीजिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ वाला, क्योंकि इससे आपका कोई लेना देना नहीं है। हकीकत यह है कि आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी से बेटी को बचाने की जरूरत पड़ेगी। याद है आपको? दो और मामले बताता हूं आपको। अंकिता भंडारी, उत्तराखंड के अंकिता भंडारी, उसे मौत के घाट उतार दिया गया। आरोप यह लगा कि भारतीय जनता पार्टी का नेता पुलकित आर्या और उसका बेटा विनोद आर्या, उस पर आरोप लगा उसकी मौत का। यह भी आरोप लगा कि अंकिता पर लगातार दबाव डाला गया कि वो किसी के कमरे में जाए और उसके साथ रात बिताए, यह आरोप लगाया गया था। और कटघरे में कौन? भारतीय जनता पार्टी एक बार फिर। मगर बेशर्मी यहां तक सीमित नहीं थी दोस्तों। याद कीजिए Bilkis Bano. सबसे पहले तो तमाचा मारा जाता है इस शिकार को जिसकी आंखों के सामने उसके पांच साल के बच्चे को मौत के घाट उतार दिया गया, उसके परिवार के आधा दर्जन से ज्यादा लोगों को मौत के घाट उतार दिया गया। Bilkis Bano के 11 गुनाहगारों को, उसके रेपिस्ट मर्डरर्स को रिहा कर दिया गया। और अगर बात वहां तक नहीं रुकी तो इस तस्वीर को देखिए, यहां पर बिल्किस के रेपिस्ट को सम्मानित किया जा रहा है और मंच पर भारतीय जनता पार्टी के सांसद और एमएलए हैं। यह महज इत्तेफाक नहीं हो सकता। मैंने आपको इतनी मिसालें दी दोस्त। मुझे बताइए, आजाद भारत के इतिहास में ऐसी कौन सी पॉलिटिकल पार्टी आपको दिखाई देती है जो इस तरह से खुलेआम बलात्कारियों के पक्ष में दिखाई देती है, सिर्फ इसलिए कि आपको वोट जीतना है? चाहे बृजभूषण शरण सिंह हो, चाहे राम रहीम हो, ये लोग बच्चों तक को नहीं बख्शते। याद है आपको आठ साल की आसिफा का जम्मू के कठुआ में मंदिर के अंदर पहले उसके साथ सामूहिक दुष्कर्म और फिर उसकी हत्या कर दी जाती है, और उसके बाद उन बलात्कारियों के पक्ष में रैली निकाली जाती है और उस रैली की अगुवाई बीजेपी के ये दो मंत्री कर रहे होते हैं। और उन्हें इस बात की बिल्कुल भी शर्म नहीं है कि हम साथ देंगे। क्यों? क्योंकि आरोपी एक हिंदू है और टारगेट में जो मासूम है वो एक मुसलमान बच्ची है। तो हिंदुओं का वोट जीतने के लिए हम इसी तरह से हिंदू धर्म का अपमान करते रहेंगे, ये बतलाते रहेंगे कि साहब बेशक गुनाहगार जो है वो हिंदू है, मगर हम उसका समर्थन करेंगे, और सिर्फ इसलिए क्योंकि इन्हें वोट जीतना है। ऐसा भी नहीं कि इनको हिंदुओं की परवाह, क्योंकि अगर हिंदुओं की परवाह होती तो हमारी महिला पहलवान बेटियों के साथ इंसाफ होता। वो सब हिंदू थी। अंकिता भंडारी हिंदू थी, भूल गए आप।
गीतिका शर्मा ब्राह्मण थी, हिंदू थी। इन्हें सिर्फ वोट जीतना है दोस्तों, ना इन्हें हिंदू से परवाह है, ना मुसलमान से मतलब है, इन्हें सिर्फ वोट जीतना है, नफरत के सहारे वोट जीतना है। आज दिल दुखता है दोस्तों। मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूं। दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष Swati Maliwal मणिपुर पहुंची और जिन दो लड़कियों के साथ सामूहिक दुष्कर्म किया था उन्हें गले लगाकर रोती हैं। ये वीडियो देखिए, फिर मैं उसकी चर्चा करता हूं। कितना हृदय विदारक ये वीडियो है ना दोस्तों, कितना हृदय विदारक ये वीडियो है। क्या प्रधानमंत्री थोड़ी सी कोशिश करके मणिपुर नहीं जा सकते थे? क्या इस तरह से जो लोग बलात्कार का शिकार थे, क्या कम से कम उनसे मिल नहीं सकते थे? आप अपनी राजनीति चमकाने के लिए आप कैमरास के साथ कहीं पर भी पहुंच जाते हैं, आपके और कैमरे के बीच कुछ नहीं आता। चलिए जाइए उनसे मिलिए, कैमरा के बहाने ही जाइए उनसे मिलिए, अपने प्रचार के बहाने ही जाकर मिलिए उनसे। मैं आपको वादा करता हूं, इसी मंच पर मैं आपकी तारीफ करते हुए कार्यक्रम करूंगा। चलिए देर से ही सही, अब तो आए, अब तो आए। यानी कि दिक्कत यह हो गई है दोस्तों कि हमारी जो प्रधानमंत्री Narendra Modi से उम्मीदें हैं ना, वो इतनी कम हो गई हैं, इतनी कम हो गई हैं कि क्या कहें। कहां बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और अब तो बीजेपी से बेटी बचाओ, which is really shocking. Geetika Sharma के साथ जो अन्याय हुआ है ना, इतिहास माफ नहीं करेगा आपको। गोपाल कांडा के पक्ष में जिस तरह से बीजेपी खड़ी दिखाई दे रही है, वो अपने आप में बहुत शर्मनाक है। हर बलात्कारी, हर ताकतवर बलात्कारी के साथ इस वक्त बीजेपी खड़ी दिखाई दे रही है। शर्म तुमको मगर आती नहीं। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।